हैं। ये इसमें ये कंबल जो लगा रहता है, इससे बड़े साउंड सर्विस वाला भी आपके सामने फेल होगा इतने सिस्टम के सामने। एक मंच के एक इधर लगाइए हो, इसके साथ में आपको ये वाला बॉक्स और बाकी आप जो मॉनिटर लगा रहे हैं तो मॉनिटर मंच का आपका काम बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है। वो इतने वाला हो ये नहीं कह सकता कि आपका साउंड सिस्टम खराब। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ कि आप वीडियो पर ध्यान से बने रहिए और वीडियो को आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। जो भाई हमारे साउंड का काम शुरू करना चाहते हैं या जो भाई हमारे साउंड सर्विस को चला रहे हैं बहुत ही परेशान है, उनको क्वालिटी नहीं मिल रही है, तो जो भी भाई हमारे हैं इस क्षेत्र में, तो मैं उनको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि आपको जो चीज़ ध्यान रखना है ये आपको मानना ही पड़ेगा मेरी बात को। यदि आप नहीं मानेंगे तो इसमें आप इस सिस्टम को आप चला नहीं पाएंगे और परेशान होंगे। तो जो साउंड सिस्टम होता है तो साउंड सिस्टम के लिए आपको इस चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जो भी इस क्षेत्र में नए हैं, जो काम शुरू करना चाहते हैं, तो आपको किसी की बातों में नहीं आना है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको कौन से स्पीकर खरीदने हैं और कौन सा एम्पलीफायर खरीदना है, कौन सी यूनिट खरीदनी है। मैं तीन चीज़ें इसमें आपको डिस्कस करने वाला हूं, नहीं तो आप कोई भी स्पीकर किसी भी कंपनी का लगा लेंगे, आप कैबिनेट खरीद के खरीद के तो आप उसको चला नहीं पाएंगे। तो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जो आप एक हमारा पेयर देख रहे हैं, ये है हमारा 250 DXM, ये हमारा 250 DXM है, ये हमारा ahuja का है। तो इसमें आपको सबसे पहले जो भी भाई हमारे साउंड का काम शुरू कर रहे हैं तो उनको ये 250 DXM, मैं इसके बारे में बता दूं, 100 वाट का स्पीकर होता है और ये टोटल इसका वाटेज होता है चारों का 400 वाट का स्पीकर होता है। और इस स्पीकर का इम्पीडेंस दोनों का पैरेलल में 4 ओम होता है। तो इसको आप 4 ओम पे चलाएंगे तो आपका बेस्ट क्वालिटी मिलेगी। और आपको कौन सा इसके लिए एम्पलीफायर लेना पड़ेगा, तो 5000 EM या SPA 5000 ahuja का ले सकते हैं। उस पर ये बहुत ही बेस्ट चलता है, उस पर आप चला के और बहुत ही लाइव कार्यक्रम में आप जहां भी लगाएंगे तो बिल्कुल ये समझ लीजिए कि धमाल मचा देंगे। इसके अलावा आप कितना भी 500 वाट 1000 वाट का स्पीकर भी लगा के इसके सामने आप चलाएंगे तो वो क्वालिटी इसमें नहीं निकल पाएगी। भले ही वो वाटेज ज़्यादा देगा आपको, लेकिन आपको क्वालिटी नहीं मिलेगी लाइव में। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो भी भाई हमारे इसको जो साउंड सर्विस का काम शुरू कर रहे हैं या जो करना चाहते हैं तो आप इसी से ही शुरुआत करें, नहीं तो आपको बाद में बहुत पछताना पड़ेगा और लास्ट में जब आपकी क्वालिटी नहीं मिलेगी तो आपको यही लेना पड़ेगा। दूसरी चीज़ मैं आपको बताता हूँ, दूसरा पेयर भी जो आप जो इसमें इमेज में देख रहे हैं, दूसरा पेयर ये हमारे छोटे कार्यक्रम जैसे सुंदरकांड वगैरह होता है, जहां भी आप दो स्पीकर का काम करते हैं तो उसके लिए आप इसको खरीद सकते हैं और आपको इसी से शुरुआत करनी चाहिए, नहीं तो आपका साउंड सर्विस अच्छे अच्छे से नहीं चलवाएगा। कई भाई इसमें कमेंट करेंगे कि मैं ये स्पीकर चलाता हूँ, मेरा तो बहुत अच्छा चलता है, तो वो गलत है। तो आप इन किसी की चीज़ों पर ध्यान नहीं दें, किसी की कमेंट पे भी ध्यान नहीं देना, इस चीज़ को आप ध्यान रखना। मैं जो आपको सजेस्ट कर रहा हूँ उसका ध्यान रखना, नहीं तो आप अभी कोई भी ले लेंगे तो आपको लास्ट में इसी पे आना पड़ेगा, मैं गारंटी लेता हूँ। दूसरी चीज़ मैं बताता हूँ आपको, वो जो दूसरा पेयर आप देख रहे हैं ये हमारा है, ये हमारा है एस आर एक्स पाँच सौ, ये जो पेयर हमारा आता है एक्स आर एक्स पाँच सौ और एक्स आर एक्स पाँच सौ दस भी आने लगा है, तो वो थोड़ा महंगा है, लेकिन इसको आप ले सकते हैं। क्वालिटी में कोई फ़र्क नहीं है, आप क्वालिटी बेस्ट क्वालिटी इसमें आपको मिलेगी। तो ये है हमारा ahuja का एस आर एक्स पाँच सौ, तो इसका भी साउंड क्वालिटी में कोई भी जवाब नहीं है। आप इसके सामने एक हज़ार वाट का पेयर भी खड़ा कर दीजिए, ये आठ सौ वाट का है, और आप सोलह सौ वाट का पेयर खड़ा कर दीजिए तो इसके सामने कोई क्वालिटी नहीं निकाल पाएगा। दूसरी चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि आपको जब लाइव प्रोग्राम करते हैं तो इन बॉक्सों को आप इन बॉक्सों को आप खरीद लीजिए और इन्हीं बॉक्सों को आप पब्लिक की साइड दीजिए। आठ बॉक्स का काम है, बहुत गजब क्वालिटी आपको मिलेगी, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ, आप कभी भी इसमें फेल नहीं होंगे। तो इस पेयर को भी आप खरीद सकते हैं और इसको आप, इसका भी इम्पीडेंस, क्योंकि इसमें सोलह ओम का स्पीकर इसमें भी आते हैं और सोलह ओम का स्पीकर, तो इसका दोनों बॉक्सों का पैरेलल में इम्पीडेंस इसका भी आपका फोर ओम बनता है। तो फोर ओम पे इसको आपको चलाना पड़ेगा, फोर ओम पे जहाँ से इसको आठ सौ वाट मिल जाए। तो जो हमारा ahuja का एक हज़ार वाट का एम्पलीफायर होता है उस पर हम इसको आसानी से रन कर सकते हैं और बहुत ही बेस्ट क्वालिटी आपको एक हज़ार वाट पे ये देगा। तो इस पे आप चलाइए। दूसरी चीज़ मैं आपको बताता हूँ, पूरी चीज़ों को ध्यान से सुनना, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। तो जो आप देखेंगे, जैसे मान लीजिए अब हम इसके साथ में जो एल एम टी लगाएंगे, तो ये हमारा, आप यदि छोटे प्रोग्राम करते हैं तो आप ये ले लीजिए, एक पेयर ये ले लीजिए और चार यूनिट ड्राइवर ले लीजिए। एक चार यूनिट ड्राइवर चलाने के लिए आपको ढाई सौ वाट का एम्पलीफायर लेना पड़ेगा और इसको चलाने के लिए आपको एक पाँच सौ वाट का एम्पलीफायर ahuja का लेना पड़ेगा। इसके बाद में आप जो हॉर्न ड्राइवर लेते हैं तो ओम वाले आप नहीं लीजिए, क्योंकि कभी हमें बहुत दूर लगाने पड़ जाते हैं तो उसकी क्वालिटी हमारी कम हो जाती है या आवाज़ कम हो जाती है। इसलिए हमको एल एम टी यानी जो ट्रांसफार्मर वाली यूनिट होती है वो हमें ख़रीदना है। तो ट्रांसफार्मर वाली यूनिट खरीदेंगे, जो भी खरीदे आप एक लो, दो लो, तीन लो, चार लो, जैसे आपको लेते बढ़ाते जाए सामान को उसी प्रकार से आप इस चीज़ों को बढ़ाते हुए चले जाएंगे तो आपका सिस्टम धीरे धीरे बढ़ता चले। एक साथ आप नहीं ले सकते तो एक ले लीजिए, फिर इसके बाद दो लेना, फिर चार लेना, तो आप एल एम टी ड्राइवर ही लेना। इससे आप जितनी चार लंबी दूरी पे इसको लगा सकते हो, लगभग पाँच सौ मीटर तक या इसको लगभग लगभग आप एक किलोमीटर तक भी लगा देंगे तो आपका ये चलता रहता है, कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं आने वाली है। और उसको ज़्यादा है ज़्यादा आप 30-40 मीटर तक ही लगा पाते हैं, इससे आगे उसकी क्वालिटी कम होने लगती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो वीडियो को पूरा देखना, मैं आपके जो आगे की चीज़ें बताने वाला हूँ उस चीज़ों का भी आपको बहुत ध्यान रखना है। तो इसके लिए आपको एक 500 वाट का एम्पलीफायर लेना है। ये है 250 DXM ahuja का है, और ये भी हमारा ahuja का जो है, ये हमारा एस आर एक्स पाँच सौ या एस आर एक्स पाँच सौ दस भी आता है, तो आप वो भी ले सकते हैं। ये इसमें ये कंबल जो लगा रहता है उसके साथ आता है, वो उसका पेंट पेंटेड बॉडी आती है, तो उसको आप खरीद सकते हैं। लेकिन साउंड क्वालिटी का इसका कोई जवाब नहीं है। और एक बार आप इसको लेके और चला के जहाँ भी आप इस सिस्टम को लगाएंगे तो बड़े से बड़े साउंड सर्विस वाला भी आपके सामने फेल होगा इतने सिस्टम के सामने। आप इसको लगाने का तरीका मैं आपको बताता हूँ। एक बॉक्स जो आपका ये है एस आर एक्स पाँच सौ का, एक मंच के इधर लगाइए और एक मंच के एक इधर लगाइए। और इसके साथ में आपको ये वाला बॉक्स छोटा वाला एक इसके साथ इसको लगाना है, इसके साथ इसको लगाना है। मंच को एक इधर से और एक इधर से इस साइड से हम दोनों से दे देंगे मंच को सामने से। तो यहाँ से एक एक बॉक्स रहेगा, एक छोटा वाला और एक बड़ा वाला, और इस साइड से एक छोटा वाला और बड़ा वाला। और बाकी आप जो मॉनिटर लगा रहे हैं तो मॉनिटर भी आप ahuja का लगा के सामने से दो मॉनिटर और दे दीजिए, तो मंच का आपका काम बिल्कुल कंप्लीट हो जाता है। और इतनी शानदार क्वालिटी आपको मंच पे मिलेगी कि आपका कोई भी सुनने वाला हो ये नहीं कह सकता कि आपका साउंड सिस्टम ख़राब है। और यदि आप बनवाने के चक्कर में पड़े, चाहे आप ahuja के स्पीकर ही लेके यदि आप कोई कैबिनेट खरीद के और आप बनवाएंगे तो आपको वो क्वालिटी नहीं मिलेगी। मैं इसकी गारंटी लेता हूँ, आप बजा के दिखा देना इसके सामने कोई भी क्वालिटी किसी भी कैबिनेट पे इसको लगा के, और आप क्वालिटी बजा के इसके बराबर आप क्वालिटी बजा के बता देंगे तो हम समझ जाएंगे कि हाँ आपने, आप बताना हमें कमेंट करके कि आप कितना भी इसमें किसी भी कंपनी का ahuja का आप स्पीकर डाल दीजिए इसमें, यानी कोई भी कैबिनेट खरीद के उसमें ahuja का स्पीकर डाल दीजिए, लेकिन आपको इन जैसी क्वालिटी आपको जो पेटी पैक स्पीकर आते हैं उससे अच्छी क्वालिटी नहीं मिलती है। और मैं एक चीज़ और आपको बताता हूँ, जो डीजे वाले भाई हैं वो कैबिनेट खरीद के और बड़े बड़े हज़ार हज़ार दो हज़ार वाट की स्पीकर डाल के उसको चलाने की कोशिश कर रहे हैं कि इससे हमको क्वालिटी मिलेगी। तो मैं एक चीज़ उसमें भी आपको बता दूँ कि जो बेस वाले स्पीकर हैं उसको भी आप कंपनी फिटेड ही लीजिए, जो ahuja की लीजिए, ये कंपनी फिटेड लीजिए। तेरह सौ वाट आते हो उसमें, आठ सौ वाट आता है और छः सौ पचास वाट आता है, छब्बीस सौ वाट आता है। तो आप यहाँ इसको पेटी पैक ही लीजिए। पेटी पैक का मतलब ही कुछ और होता है, उसकी क्वालिटी भी अलग होती है। तो उसको आप चला के देखना और आप बनवाए हुए चला के देखना, वो कभी क्वालिटी नहीं निकाल पाएगा। चाहे आप उसमें ahuja का ही सब कुछ डाल दीजिए, लेकिन फिर भी वो इस जैसे बना हुआ जो कंपनी से फिटेड आता है ये क्वालिटी आपको नहीं मिलेगी। यदि आपको शुरू काम करना चाहते हैं या आपको क्वालिटी नहीं मिल रही है और आप बार बार अपने सिस्टम में परेशान, बहुत सारा मटेरियल भी रखे हुए हैं, तो मैं आपको बताता हूँ कि आप ये पेयर ले लीजिए और ये पेयर लेने के बाद आप इसको चलाइए और इस पेयर को चलाने के बाद आप देखना क्वालिटी, साउंड क्वालिटी आपको शानदार क्वालिटी मिलेगी और आपका लाइव प्रोग्राम कभी भी फेल नहीं होगा इस स्पीकर से, मैं गारंटी लेता हूँ।
तो कभी भी जब आप लगाएं तो आप स्टेज से लगभग 30 फुट दूर दो हॉर्न भी स्टेज को की साइड दे दें और इनको भी आप एक बॉक्स को छोटे वाले को उस साइड और एक बड़े वाले को और एक साइड स्टेज के छोटे वाले को और बड़े वाले को, इस कॉम्बिनेशन में आप इसको लगाएं और उसको वो दो सामने से 30 फुट से दो हॉर्न भी आप स्टेज पे दे देंगे तो आपको बहुत ही जानदार क्वालिटी मिलेगी। इसी प्रकार से आप पब्लिक के लिए भी उस साइड आप देके चला सकते हैं, तो उस साइड से पब्लिक को भी बहुत अच्छी आवाज़ जाएगी और उस साइड भी हॉर्न और बॉक्स के साथ दे सकते हैं तो पब्लिक के लिए। अब आपकी रिक्वायरमेंट क्या है, रिक्वायरमेंट मान लीजिए कि आपको बहुत सारा सिस्टम लगाना है तो आप इसी सिस्टम को आप बढ़ाते जाइए, तो मैं गारंटी लेता हूं कि इससे अच्छा सिस्टम कोई बचता नहीं। इन्हीं स्पीकरों को आप जितना चाहे लेते जाइए और बढ़ाते जाइए, इससे अच्छी क्वालिटी कोई भी नहीं देता है। तो जो पेटी पैक आते हैं, जो बने हुए स्पीकर आते हैं, आप उनको ही खरीदें। यदि आप शुरू काम करना चाहते हैं तो उन्हीं को खरीदें, नहीं तो आप प्रोग्राम में फेल हो जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। आप प्रोग्राम अच्छे से नहीं कर पाएंगे। कई भाई लोग हैं जो इसको, जो उल्टा सीधा सामान लेके और हमारी कैबिनेट वगैरह लेके और वो स्पीकर उसमें ahuja के या किसी भी कंपनी के डाल के वो चलाते हैं, कभी क्वालिटी नहीं मिलेगी। आप इसके सामने 400 वाट की स्पीकर के सामने आप बजा के देख लेना, पहले आप मंच पे 1000 वाट की स्पीकर लगा देना और फिर लगा देना ये 400 वाट की, तो क्वालिटी किस में जो कलाकार हैं किस में संतुष्ट होते हैं ये देख लेना आप कि आप 1000 वाट और 2000 वाट की स्पीकर भी कलाकार संतुष्ट नहीं होगा जो इस स्पीकर से संतुष्ट होता। और ahuja की ही मशीन आपको लगानी है, तब फिर आप इसमें देखेंगे वो ahuja के अलावा कोई भी मशीन लगा देंगे तब भी ये क्वालिटी देगा, लेकिन ahuja पे ये बेस्ट क्वालिटी निकालता है, इसलिए आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। और आप इसको लेके चलाइए और ज़्यादा महंगे माइक आपको नहीं खरीदने हैं, आप मीडियम रेंज के माइक खरीदिए, 2000 तक का माइक खरीदिए और उसको माइकों को अच्छे से लगा के माइक चलाइए और यही स्पीकर लगाइए आप और मशीनें लगाइए। ahuja का ही आप डायफ्राम जो मैग्नेट होती है तो ahuja का ही मैग्नेट लगाइए, ahuja का मैग्नेट कभी कट जाए तो ahuja का ही उसमें डायफ्राम डालिए, तो आपकी क्वालिटी हमेशा बढ़िया बनी रहेगी, वो आपको कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी। तो इस चीज़ का मैं आपको बता देता हूँ कि आपको जो भाई परेशान है तो आपका केवल स्पीकर से परेशान होंगे और स्पीकर आपको चेंज करना पड़ेंगे। यदि आपकी क्वालिटी नहीं बन पा रही है, मंच पे ग्राउंड में नहीं बन पा रही, तो आपको ahuja लगाना पड़ेगा और ahuja के अलावा कोई भी साउंड क्वालिटी नहीं दे सकता है। मैं ahuja का प्रचार नहीं कर रहा हूँ, मैंने जो चलाया है, मैंने जो देखा है कि इससे अच्छा परफॉर्मेंस मुझे कहीं नहीं मिला। मैंने भी स्पीकर बनवाए, कई कैबिनेट बनवाई, उसमें लगा के देखा, लेकिन उसमें जो परफॉर्मेंस, जो क्वालिटी मिलती है कि आपका गाने वाले की आवाज़ अलग आ रही है, आ रही है, ढोलक वाले की अलग आ रही है, तबले वाले की अलग है, और अन्य कंपनियों के वो जो जैसे हम बनवा के चलाते हैं या दूसरी मशीनों से, लोकल मशीनों से चलाते हैं, तो वो सब चीज़ का कचरा बना देते हैं। वो जब कचरा बना देते हैं तो पता नहीं चलता कि गाने वाला गा के आ रहा है, बजाने वाला बजा के आ रहा है, सब कुछ कचरा हो जाता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, कचरा नहीं करना है आपको। आप शुरुआत भी इसी से करेंगे और इसको ही आप बढ़ाते जाएंगे तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब ज़्यादा से ज़्यादा स्पीकर जितनी रिक्वायरमेंट होती है उतने स्पीकर खरीद लीजिए आप, और उसको चलाइए। और आप शुरुआत इसी से करिए, आप सिर्फ दो स्पीकर से शुरुआत कर दीजिए, चार हॉर्न और दो स्पीकर ही खरीद लीजिए और देखना आप क्वालिटी आपको छोटे प्रोग्राम में आप कहेंगे कि मैंने कोई चीज़ सजेस्ट की, कोई नहीं बताएगा। यूट्यूब पे आपको कोई भी बताने वाला नहीं है। सब कंपनियों के प्रचार में लगे हुए हैं। इस कंपनी का रिव्यू कर रहे हैं, उस कंपनी का रिव्यू। मैं किसी का रिव्यू नहीं करता हूं और मैं आपको जो बताता हूं बिल्कुल परफेक्ट बताता हूं और गलत मैं आपको कभी चैनल पर बताऊंगा नहीं। और आप इसको खरीदने के बाद आप चलाएंगे तो आप खुद सोचेंगे कि सर ने जो बताया है वो बिल्कुल परफेक्ट बताया था। और इसके अलावा आप अगर कोई दूसरा खरीद लेंगे तो आप पछताएंगे, वो आपको यही लेना पड़ेगा, इसकी मैं गारंटी मिलता हूँ, गारंटी लेता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। और जिन भाइयों ने भी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो मैं आपके लिए लेके आता रहता हूँ। नमस्कार, thank you.